किसी भी कंटेंट क्रिएटर के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है कंसिस्टेंट वे में कंटेंट बनाते रहना, और वो कोई आसान काम है नहीं। इसलिए इसका एक बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है कंटेंट रीपर्पसिंग, जिसका मतलब है आप अपने ही किसी एग्जिस्टिंग कंटेंट को किसी दूसरे फॉर्मेट के कंटेंट में बदल सकते हो और कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। और ऐसे ही कुछ कंटेंट रीपर्पसिंग टूल आज से सुन करके हम देखेंगे। चाहे आप एक यूट्यूबर हो तो आप अपने यूट्यूब videos को ब्लॉग में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आप एक ब्लॉगर हो तो अपने आर्टिकल को आप वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो, अपने लॉन्ग videos को आप शॉर्ट्स में कन्वर्ट कर सकते हो, अपने ब्लॉग को आप पॉडकास्ट में कन्वर्ट कर सकते हो, या फिर अपने ऑडियो कंटेंट को आप वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। ऐसे काफ़ी सारे कंटेंट रीपर्पसिंग टूल हम देखेंगे, जिसमें से पहला टूल है जो आज हम देखेंगे वो है boolvideo. आप स्क्रीन पर देख ही सकते हो, boolvideo की मदद से आप अपने प्रोडक्ट यूआरएल हो या ब्लॉग यूआरएल की मदद से वीडियो कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। इमेजेस या videos या फिर सिंपल टेक्स्ट को भी आप videos में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसे हम यूज़ करके आज देखेंगे। देखिए यह है इसका डैशबोर्ड। ये एक पेड टूल है, लेकिन आप इसका थ्री डे का free trial लेके इसे यूज़ करके देख सकते हो। तो देखिए यह है create video, my space, brand kit, AI tools और प्राइसिंग। अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो देखिए स्टैंडर्ड प्लान इसका नाइन डॉलर से शुरू होता है, लेकिन आप थ्री डेज free trial लेके इसे पहले यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अगर क्रिएट वीडियो पे हम चलेंगे, इसमें आप देखिए यह है product to video. इसमें आप प्रोडक्ट का यूआरएल दे सकते हो और इसको वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है idea to video. इसमें आप सिंपली किसी भी आइडिया को दे सकते हो अपने वीडियो जनरेट करने के लिए, और उसके बाद मैक्सिमम ड्यूरेशन सिलेक्ट कर सकते हो जो है मैक्सिमम ऑफ फाइव मिनट्स और minimum of thirty seconds. Ratio आप चूज कर सकते हो कि आपके वीडियो का एस्पेक्ट रेशियो कितना होगा, वो पोर्ट्रेट होगा, स्क्वायर होगा या लैंडस्केप होगा। और लैंग्वेज चूज कर सकते हो, बहुत सारे लैंग्वेजेस यहाँ पे अवेलेबल है, जितने भी मेजर लैंग्वेजेस है सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आइडिया के अलावा यहाँ पे है script, आप सिंपली script ऐड कर सकते हो और रेशियो चूज कर सकते हो। Blog to video, templates to video, जहाँ पे आपको काफ़ी सारे स्टनिंग टेम्पलेट्स मिल जाएगा अपने वीडियो क्रिएशन के लिए। विजुअल्स टू वीडियो, आप सिंपली एक इमेज यहाँ पे डाल सकते हो और उसे वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो, या फिर स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच। इतना ही नहीं, इनके पास एक वीडियो एडिटर भी है जिसकी मदद से आप वीडियो को एडिट भी कर सकते हो। इस वीडियो एडिटर पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएगा, जैसे library, audio, text, graphics, sticker, effects या फिर वॉइस ओवर भी। उसके बाद है माई स्पेस, यहाँ पे आपके ड्राफ्ट, एक्सपोर्टेड या मीडिया जो भी रहेंगे यहाँ से आप देख सकते हो। ब्रांड किट, आप अपने ब्रांडिंग डाल सकते हो अपने videos में। उसके बाद है ai tools, बहुत ही useful A I tools boolvideo के साथ आता है, जो है background remover, object eraser, image को आप एनहेंस कर सकते हो, वीडियो का बैकग्राउंड भी रिमूव कर सकते हो। काफ़ी सारे ऐसे ai tools भी है।
और उसके बाद है प्लेग्राउंड। प्लेग्राउंड पे अगर हम चलेंगे तो देखिए प्लेग्राउंड पे text to image, image to video, post magic जिसमें मोनालिसा दौड़ रहा है, या फिर इमेज टर्बुलेंस और लिमिटलेस एडिट भी आपको मिल जाएगा। तो फिर से हम चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे क्रिएट वीडियो पे हम चलेंगे और ब्लॉग टू वीडियो यूज़ करके आज हम देखेंगे। सपोज अगर आप एक ब्लॉगर हो और आप चाहते हो वीडियो कंटेंट के साथ भी ग्रो करना, तो आप अपने ब्लॉग यूआरएल की मदद से वीडियो क्रिएट कर सकते हो। आप शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट कर सकते हो जो थर्टी सेकेंड या एक मिनट का हो सकता है, या फिर आप लॉन्ग videos भी क्रिएट कर सकते हो। सपोज आज हम यहाँ पे एक थर्टी सेकेंड का वीडियो क्रिएट करके देखेंगे और रेशियो दे देते हैं नाइन इस टू सिक्सटीन। पोर्ट्रेट में ही हम रखते हैं। अगर आप लॉन्ग वीडियो क्रिएट करोगे तो आप लैंडस्केप भी यूज़ कर सकते हो। लैंग्वेज हम इंग्लिश छोड़ देते हैं। अभी ब्लॉग का यूआरएल हमें चाहिए, हम कोई भी एक यूआरएल इंटरनेट से उठा लेंगे। चलिए इसके लिए हम गूगल पे चलते हैं और आप कुछ भी लिख सकते हो कि how to use ChatGPT. चलिए यही हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो पहला रिजल्ट आ रहा है एनालिटिक्स विद्या का, इसका यूआरएल हम कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद हम चलते हैं boolvideo पे। ये यूआरएल हम पेस्ट कर देंगे और उसके बाद ये थर्टी सेकेंड्स का ड्यूरेशन रख के हम जनरेट पे क्लिक करेंगे। तो देखिए ये प्रोसेस करना वीडियो को शुरू कर दिया है इसने। ब्लॉग एक्सट्रैक्शन स्क्रिप्ट जनरेट करेगा, उसके बाद सबटाइटल वॉइस ओवर जनरेशन होगा और वीडियो जनरेट हो जाएगा। जब तक boolvideo ये काम करता है, हम एक बार प्लेग्राउंड पे चल के देखते हैं यहाँ पे कैसा रिजल्ट्स आता है। टेक्स्ट टू इमेज में हम चलेंगे पहले। कुछ भी आप कोई प्रॉम्प्ट दे सकते हो कि देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे प्रॉम्प्ट दिया अपने आप इमेज आ गया। अभी तक मैंने जनरेट पे क्लिक भी नहीं किया। चलिए एक बार जनरेट पे क्लिक करके भी देखते हैं। तो ये एक इमेज आ गया है। इस पर अगर हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो हम इसे बुल इमेज लिख देते हैं और ये हमने सेव कर लिया है। एक बार बैक करके चलते हैं और प्लेग्राउंड पे अगर हम चलेंगे तो इमेज टू वीडियो है, इमेज टर्बुलेंस है। चलिए इमेज टर्बुलेंस पे एक बार चल के देखते हैं। अभी वही वाला इमेज हम फिर से देखे देखेंगे।
तो शायद वो वाला इमेज अभी तक डाउनलोड हुआ नहीं। चलिए फिर से एक बार boolvideo में चल के हम देखते हैं कि वीडियो कितना दूर तक रेडी हुआ है। देखिए ये वीडियो रेडी हो चुका है और अभी हम इसे प्ले करके देखेंगे। तो यहाँ पे सीन वन सीन टू करके है। आप यहाँ से वॉइस को शायद चेंज कर सकते हो। देखते हैं स्मार्ट सीन एडिटर, तो उसके बाद है यहाँ पे टाइमलाइन एडिटर और यहाँ पे एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन भी अवेलेबल है। आप इसे ट्रांसलेट भी कर सकते हो किसी और लैंग्वेज में।
Welcome to the world of ChatGPT, an A- welcome to the world of ChatGPT, an AI tool revolutionizing.
तो चलिए इसे प्ले करके हम देखते हैं।
Developed by OpenAI, it comprehends and generates human-like text, impacting customer service and content creation. Its potential spans healthcare, education, finance, and more. To unlock its full potential, provide clear instructions and engage with the community. Try it now and witness AI's remarkable power.
तो आपने देखा कैसे एक ब्लॉग यूआरएल की मदद से हमने ये शॉर्ट वीडियो क्रिएट कर लिया है, जिससे आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे शेयर कर सकते हो, यूट्यूब शॉर्ट्स में डाल सकते हो। चलिए एक बार इसका ट्रांसलेट फीचर्स भी हम यूज़ करके देखते हैं। इसमें हम चलेंगे, हिंदी को ढूंढेंगे और इसी वीडियो को हम हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। तो फिर से ये एडिटर लोड हो रहा है, तब तक हम चलते हैं फिर से प्ले ग्राउंड पे। यहाँ पे फिर से हम देखेंगे एक बार कि वो वाला इमेज डाउनलोड हुआ है कि नहीं। तो पता नहीं क्यों, लेकिन वो वाला इमेज अभी तक डाउनलोड नहीं हुआ। तो ये रहा वो वाला इमेज। ये फॉर्मेट कुछ ऐसा फॉर्मेट है कि शायद ये नहीं ले रहा है। यहाँ पे हम ऑल फाइल्स करेंगे और देखिए ये फुल इमेज आ गया है, लेकिन जे एफ आई एफ फाइल है जो शायद ये अभी ले लिया है इसने। तो देखिए इसे हम देखेंगे, इरेजर साइज है, स्ट्रेंथ है और टाइप है टर्बुलेंस या फ्रैक्टल नॉइज। तो हम टर्बुलेंस सिलेक्ट करेंगे और हम तीन इमेजेस में से कोई भी एक, ये वाला ही हम देखते हैं और स्ट्रेंथ को थोड़ा बढ़ा देते हैं।
तो देखिए यहाँ पे जहाँ पे भी आप सिलेक्ट करोगे वहाँ पे टर्बुलेंस क्रिएट हो जाएगा। देखिए इस पानी को मैं बहता हुआ पानी बना दूंगा बस इस कर्सर की मदद से। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे पानी बह रहा है, जो कि एक सिंपल नॉर्मल इमेज था। अभी वो एक वीडियो जैसा लग रहा है क्योंकि यहाँ पे पानी में टर्बुलेंस क्रिएट हो चुका है। स्ट्रेंथ को मैं अगर और बढ़ा दूंगा तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये टर्बुलेंस क्रिएट कर रहा है। और अगर आप इसे सिंपल रखोगे तो ये काफ़ी हद तक नॉर्मल लगेगा। तो इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आपने देख ही लिया कैसे आप प्लेग्राउंड की मदद से काफ़ी यूनिक इमेजेस या फिर videos भी क्रिएट कर सकते हो। फिर से हम चलते हैं इसमें और देखते हैं इसे फिर से प्ले।
Welcome to the world of ChatGPT, an AI tool revolution.
तो वो जो है वो सिंपली सेम videos ही दिखा रहा है। तो ट्रांसलेट शायद वो वीडियो हुआ नहीं। तो हम फिर से एक बार वीडियो में चलते हैं और ट्रांसलेट पर क्लिक करके हिंदी यूज़ करके हम देखेंगे। इस बार हम दूसरे पेज में नहीं जाएंगे, इसमें एडिटर को लोड होने देते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा एडिटर को लोड होने में और उसके बाद अभी देखिए ये वीडियो हिंदी में कन्वर्ट हो चुका है। इसे अभी हम प्ले करके एक बार देख लेंगे।
चैटजीपीटी की दुनिया में आपका स्वागत है, एक एआई टूल जो हमारे काम करने के तरीके में क्रांति ला रहा है। ओपन एआई द्वारा विकसित यह ग्राहक सेवा और सामग्री निर्माण को प्रभावित करते हुए मानव जैसा पाठ को समझता और उत्पन्न करता है। इसकी क्षमता स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा, वित्त और बहुत कुछ तक फैली हुई है। इसकी पूरी क्षमता को अनलॉक करने के लिए स्पष्ट निर्देश प्रदान करें और समुदाय के साथ जुड़े। इसे अभी आजमाएं और एआई की उल्लेखनीय शक्ति देखें। चैट।
तो आपने देख ही लिया boolvideo एक कितना यूजफुल टूल है। इससे आप अपने ब्लॉग को वीडियो में तो कन्वर्ट कर ही सकते हो, साथ ही साथ आप दूसरे लैंग्वेज में भी वीडियो क्रिएट कर सकते हो। सपोज अगर आप एक हिंदी यूट्यूबर हो या फिर हिंदी में आप ब्लॉग लिखते हो तो आप उस आर्टिकल को यूज़ करके वीडियो भी क्रिएट कर सकते हो और फिर उसे इंग्लिश में भी कन्वर्ट कर सकते हो। या फिर सेम चीज़ अगर आप इंग्लिश में ब्लॉग लिखते हो तो उसी की मदद से आप हिंदी में वीडियो भी क्रिएट कर सकते हो। इसके साथ काफ़ी सारे यूज़फुल अलग से टूल्स तो आपने देखा ही है। तो देर मत कीजिए, boolvideo को यूज़ करके बताइए आपको ये टूल कैसा लगा, और हम मिलेंगे अगले वीडियो में कोई एक और यूजफुल content repurposing tool के साथ।